अब आज में आपको मास्क ऐसे बनाते हैं तो इसके एक दूसरे तरीके के मास्क की मैं ने वेड़े बिराद चुकी हूं तो ये अलब तरह से हैं तो इसको किस चरह बनाना है वो मैं आपको बताऊंगी देखें ये कितना च्छब लग रहा है तो इस तरह से ये हमने 11 इंच का कपना दिया गया है इस तरह से यह 11 इंच का है यानि 286 cm का और इसको हमने इस तरह 4 खोल किया रहे हैं यह देखिए तो फ्रंट 3 सेंटी मीटर का हमें इस साइड निशान लगाना है सबादे हिसाब निशान लाना चांच आ मैं 9 इशाबें देदी निशान का 3 at mm के बाद 6.5 श्मार का चांच इसे में हडे पॉआ कैसा हम इस तरह से और उसके बाद यहां पर इस सब्सक्राइब हमें पांच संटी मिट्र का निशान लगाने और एक निशान में इसी तरह नहीं हमें यहां पर दगाना तो दो इंच का इस तरह से अब इस हम इसके साथ मिला देंगे इससे तरह से और इस निशान का हम इसके साथ मिला देंगे इससे इस तरह से में दोना निशान को इस निशान को इसके साथ और इस निशान को इसके साथ हमें दाना है और फिर एक निशान जो हमारा ये दोना है इनको हम आपस में दादेंगे इस तरह से और फिर इस तरह हम यहां पर इसके बोलाई देंगे इस जीने के कि इस तरह से हैं अप्रांस हमें इसको पहले इससे काटना है और फिर इससे काटना है और फिर यह गोलाई हमें इसकी को दुनी है कि अप्रांस हमारा इस तरीके से कटकर प्रांस हमें सबसे पहले इन दो नुसरी में इससे फाटने के देगोगे इस तो पिकी से लगाने है हारा इसमया में इस तरह साई के लगाे इसको डबल करेंगे थे पहले और तिसे तरह में इस साइड़ें में इस तरह सलाई लगानी है इस तरह से हमें दोन तरह सलाई लगानी है आप हम यह जो हमारी पन साइड़ें को हम खोल देंगे इसको फोल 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 देंगे तो इस तरह अपरांस हमने दोनों ही अपने पर सलाई लगा ली है यह देखिए और अब हम अपने इसको मास्क को इस तरह से करेंगे मिलाएंगे इस तरह से और यहां पर निशान लगाएंगे हम एक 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 निशान चोड़ देंगे सीधा करने के लिए और हम यहां चारो तरफ इस जंग्या को चोड़ते हुए चारो तरफ अपनी स्लाई लगा लेंगे इस तरह से इतनी जिंगे को हम छोड़ेंगे और आगे से स्लाइड दाएंगे और चारो तरफ इसके हम स्लाइड दाएंगे स्लाइड दबल लगानी है और इस तरह में अपने स्लाइड लगाने और छोटे-छोटे पटने आपर लगाने है वह जोड़ना आए तो इस्तरह से हम कटने चारो तरफ इस पर लगाएंगे ऑज पूर पूर से को ऐसे को शीच मेडिय आपर लगाने रैके शोड़ने करने के लिए आप दो करेंगे दो साइड डिए पूर इसके मुस्यान ये को भाड़ने और इस तरह से हम कलानावा इस तरह से, दोनों साइड के, और उसके बाद परणस हम एक दबी हुसलाई चारो तरफ इस पर लगाएंगे, चारो तरफ हमें इसलाई लगानी है, और देखिए हमने इसके चारो तरफ सलाई लगा लिया और अब हम इसको इस तरह से थोड़ा फोल्ड करेंगे, और यहां पर सलाई लगा देंगे, और आप चाहें तो यहां से थोड़ा खोल कर और इसको अंतर करके भी अपने जो लाश्टिक या टूरी आप डालना चाहते है और इसकी भी लगा सकते हैं, तो किसी की भी आप लगा सकते हैं, लाश्टिक भी टाल सकते हैं, फिर आप तो इसकी तरह करते हैं, दोनों साइट, इस साइट भी हमें ऐसी करना है, इस तरह से हमने दोनों तरह से इसको अंदर की साइट मोड़ लिया है, यह देखिए, यह हमने 8 इंच की लाश्टिक लिए है, तो 9-9 इंच की दोनों साइट हमें डालनी है, तो यह हमारी 9 इंच की, यह हमारी 9 इंच की लाश्टिक है, और इसको हम आधे-आधे कट कर लेंगे, इस तरह की से, इसको इसको इसके अंदर टादेंगे, इस तरह की से, और यहां पर गाट लगा देंगे, इस तरह हमने गाट लगा के इसको हमने इस तरह कर देना है, और ऐसे हमने दूसरे तरफ करना है, इस तरह गाट लगा देंगे, और चाहें तो आप कपड़े की भी बारिक डोली बना कर लगा सकते हैं, इस तरह से, तो देखें फ्रेंड से दिया, आपको हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, ज्याजादा शेर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद फ्रेंड्स, करेंगे, चाहें भीडियो को हमारे चाहें झाल झाल झाल